हेलो स्टुडेंट कैसे हो आप सब मैथमेटिक्स के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज हम डिसकस करने वाले हैं क्वाड्राटिक इक्वेशन्स बाई फेक्टराइजेशन मेथड जी हाँ बेसिक से एडवांस तक के कोशन हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो वीडियो को एंड तक देखिए तो सबसे पहला कोशन हम ले रहे हैं सबसे पहला कोशन हमारे पास है एक्स स्क्वेर माइनस के 3 एक्स माइनस 10 इस इक्वाल टू 0 यह पहला कोशन है, बेसिकलिए अगर हम बात करें quadratic equation की, तो quadratic equation इस form में होती है, ax square plus bx plus c is equal to 0, इस तरह की quadratic equation होती है, और जब भी factor हमें निकालने हो, किसी भी quadratic equation के, अगर हमें factor निकालने हैं, यह जो दो sign होते हैं, इन पे हमें focus करना होता है, यह जो c के साथ वाला sign है, और यह जो bx के साथ वाला sign है, इस पे हमें ध्यान देना होता है, अगर हमें यह 2 sign के बारे में अच्छे से पता चल गया, तो हमें कभी भी factor बनाने में कभी दिक्कत नहीं होगी, तो चलिए start करते हैं, समझते हैं इन signs को, देखे, x square minus 3, x minus 10 equal to 0 है, सबसे पहले आपको क्या करना है देखे, x square के साथ क्या है, ए है, हमारे question में x square के साथ multiply में कुछ नहीं है, जब नहीं होता तो into में क्या होता है, 1 होता है, x square के साथ हमारे पास क्या है, यहाँ पे 1 है, सबसे पहले आपको क्या करना है, इस 1 को multiply करना है 10 से, 1 को जैसी हम 10 से multiply करेंगे, देखे हम क्या करने ज सब्ट्रेक्शन करने पर या फिर एडिशन करने पर हमें क्या मिलना चाहिए यहाँ पर माइनस के 3 हम चाहे उसे सम कर रहे हैं चाहे हम सब्ट्रेक्ट कर रहे हैं तो हमें माइनस का 3 मिलना चाहिए ऐसे दो नमबर हमें देखने होते हैं दो नमबर हमें देखने होते हैं जिसे हम multiply करें तो आए minus के 10 और हम addition करके देखें या उसे subtraction करें तो हमें minus का 3 मिले हमें minus का 3 मिले तो हमारे दिमाग में दो नमबर कौन से आ रहे हैं देखो multiply करने पे 10 आएगा तब अगर हम 5 को multiply करेंगे किससे? 2 से 5, 2 जा कितना होता है? 10 होता है दो नमबर हमें मिल गए 5 और 2 अब आपने center में देखना है center वाले नमबर पे क्या है? center वाले नमबर पे जो sign है वो है minus का 3 और minus का 3 तब भी आएगा अगर हम बड़ी रकम का sign रखेंगे minus और छोटी रकम का sign रखेंगे यहाँ पे plus तो देख हम इसे subtract करते हैं plus minus minus होगा subtraction होगी तो minus 5 में plus 2 add करेंगे तो हमें मिलेगा minus 3 इसका मतलब हमने जो दो नमबर देखेंगे बिल्कुल सही है अब करना कैसे है आपको? ठीक क्या करना ही? जो minus 5 है minus 5 है x square इस 3 की जगा पे इस 3 की जगा पे लिखना है minus 5x और साथ में लिखेंग और minus 10 को नीचे उतार लेते हैं यानि इसमें और इसमें कोई फरक नहीं है हम इसको ऐसे लिख सकते हैं तो अब क्या करना है? यहां पे देखें क्या common आ रहा है यहां पे x square है और यहां पे x है दोनों में से x common आ रहा है अगर हम x को common ले लेते हैं तो यहां बचेगा हमारे हमारे पास x-5 और इन दोनों में क्या कोई पर आ रहा है दोनों के टेबल पर आते हैं तो two common ले ले लिजिए यहां पर आ जाएगा आपका x-5 यहां बचेगा यहां बचेगा यह अंदर x plus 2 is equal to 0 एक बार आप इसे 0 के बराबर करेंगे एक बार आप इसे 0 के बराबर करेंग जब हम x-5 को 0 के equal लेते हैं और x plus 2 को equal to 0 लेते हैं तो हमें यहां से x की value मिलेगी plus 5 और यहां से x की value मिलेगी minus 2 ठीक है तो यह हमारे roots होते हैं ठीक है इस quadratic equation के यह क्या है roots हैं तो एक मिली हमें value 5 और एक मिली minus 2 चलिए second question लेते हैं उसमें समझते कोई भी doubt अगर आपका रह अगला question में ले रहा हूं question है आपके पास x square minus 7 x plus 12 equal to 0 ठीक है तो सबसे पहले क्या करना है x square के साथ multiply में कौन है 1 है तो 1 को पहले multiply करेंगे किस से 12 से multiply करेंगे देखिए हम अगर दोनों को multiply करते हैं तो product product ही होता ना multiply product करने पर हमारा क्या आना चाहिए plus 12 ठीक है यह sign देखन करें तो हमें मिलना चाहिए minus के 7 हमें मिलना चाहिए minus के 7 multiply पे 12 और addition या subtraction पे 7 तो हमारे दिमाग में जो multiply करने पे 12 आएगा तो वो है 3 और 4 ठीक है ना 3 4 जा 12 ठीक है और अगर हम दोनों को add करेंगे तो हमें मिलेगा 7 question दिमाग में उठता है कि 12 तो 6 और 2 को multiply करने पे भी आता है लेकिन जब हम इने add करके देखे ना तो add करने पे 8 आएगा लेकिन हमें चाहिए minus के 7 ध्यान से समझे student क्या क्या रहूं मैं अगर हम इन दोनों number को add करके देखे 3 और 4 को तो हमें मिलेगा 7 multiply पे 12 तो जो कि हमारी requirement को पुरा कर रहे हैं लेकिन अगर हम 6 और 2 लेते तो addition पे हमें 8 मिलेगा जो कि हमें 7 चाहिए और multiply पे भले हमें 12 मिल रहा हूँ तो ये factor सही नहीं है हमें इन दोनों को लेके चलना होगा लेकिन अब देखे 3 और 4 भी आ गया 3 और 4 भी आ गया लेकिन addition पे हमें minus 7 चाहिए तो minus 7 चाहिए दोनों को total ही minus में चाहिए तो दोनों के sign हमें क्या रखने पड़ेंगे negative रखने पड़ेंगे तो minus का 4 आएगा यहाँ पे तो minus का हमें लेना पड़ेगा 3 और minus का ही 4x और plus की हमारे होगे 12 equal to 0 ठीक है तो देखिए दोनों को add करने पे उपर वाली रिकम आने चाहिए तो दोनों में कोई फरक नहीं है दोनों से नहीं है ठीक है अब इन दोनों में से common आ रहा है आपका x तो अंदर बचेगा x minus 3 और यह दोनों में से common आ रहा है 4 यानि 4 के table प्यारे ना है तो 4 जैसी common लेंगे 4 बंचा 4 4 3 12 जब भी minus common लेते हैं तो अंदर के sign change हो जाते हैं यह धियान रखना है equal to 0 एक हमें मिल गया x minus 3 factor इसे common ले लो और एक हमें factor मिल जाएगा x minus 4 equals to 0 एक बार इसे 0 के बराबर करो एक बार इसको 0 के बराबर करो दोनों को जब 0 के बराबर करेंगे तो हमें x की value यहां से मिलेगी 3 और यहां से हमें x की value मिलेगी 4 तो चलिए एक question और देखिए level को करते हैं अब ठीक है next question हमारे पास है question है 6x square plus 5x plus 5x और यहां पर लेते हैं minus के 6 equals to 0 6x square plus 5x minus 6 equals to 0 ठीक है तो चलिए करते हैं सबसे पहले क्या करना है हमने क्या सीखा हमने कि सबसे पहले जो भी x square के साथ होगा उसे multiply करना है 6 से 6 6 जा 36 36 आ जाएगा किसका आएगा minus का आएगा बई product करने पेचे यह minus के 36 और addition subtraction पे हमें चाहिए plus के 5 ठीक है तो दो रख में कौन सी आ रही है 36 का आएगा 6 को 6 से multiply करने पे आएगा एक तो 36 लेकिन दोनों को जमा करेंगे तो हमें 12 नहीं चाहिए ठीक है ना तो हमें तो चाहिए लेकिन कितना चाहिए 5 चाहिए तो और कौन से table पे आता है 9 forza 36 9 forza 36 और दोनों को हम subtract करके देखे तो मिलेगा हमें 5 क्योंकि plus का 5 चाहिए तो 9 को हम रख लेते हैं plus में और 4 को हम रख लेते हैं minus में दोनों की जब subtraction करेंगे तो हमें मिलेगा plus का 5 जो की हमारी requirement को पूरा कर रहा है तो चलिए put करते हैं इसमें 6x square plus के 9x minus के 4x minus का 6 equals to 0 ये दोनों किस table पर आ रहे हैं ये दोनों हमें 3 के table पर आ रहे हैं 3 common ले लिए इसमें से तो 3 common आ जाएगा अंदर बचेगा हमारे पास 3x भी common आ रहे हैं तो ये बचेगा 3 2 is a 6 और 3 3 is a 9 ठीक है और इदर से हम देखे तो ये दोनों 2 के table पर आ रहे हैं तो minus का 2 common लेंगे तो अंदर के sign change भी होंगे 2 2 is a 4 2 3 is a 6 ठीक है equals to आगा 0 ये दोनों आपके बिल्कुल मैच होने चाहिए अगर मैच हो रहे हैं तो factor हमारे बिल्कुल सही है इसमें से ये चीच ले लिए लिए common 2x plus 3 आगा common और अंदर हमारे पास एक factor बचेगा 3x minus 2 is equal to 0 तो यहां से हमारे x की value मिलेगी य यह उदर जाके minus 3 हो जाएगा x की value आ रही है minus 3 by 2 और यहां से हमें मिलेगी 3x is equal to 2 x की value आ जाएगे 2 by 3 यह minus का sign उदर जाके plus हो जाएगा ठीक है यह दो root हमारे आ गए वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो please like कर दीची चैनल पर पहली बार आए हैं तो subscribe करके bell icon भी on कर ली चलिए question और लेते हैं level को करते हैं अब 2x square minus x plus 1 upon 8 equal to 0 ठीक है चलो मान लीजी question हमारे पास ही आ गया 2x square minus x plus 1 upon 8 equal to 0 तो इस तरह की question हो में सबसे पहले क्या करेंगे student आप 1 लगा के दोनों के अपान में 1 लगा के हम लेंगे LCM जैसी आप LCM लेंगे तो 8 2s are 16 x square minus 8x और यह multiply करेंगे तो यह आजाएगा आपका 16 x square minus 8x plus का 1 और 8 को 0 से multiply करेंगे 0 आगया यानि क्या पहले इसको इस form में बना लीजिए ax square plus bx plus c is equal to 0 देखो अपान में कुछ नहीं है न तो अगर अपान में है तो पहले आप हैल से हम ले ले लेना ठीक है तो चलिए बनाते हैं factor 16 को multiply करना है 1 से 16 बन जा 16 multiply पर आ रहा है 16 लेकिन प्लस का और addition या subtraction पर चाहिए minus का 8 add करके देखे हम उसे या minus करके देखे तो मैं minus का 4 minus का 8 मिलना चाहिए तो दो रख में हमारे पास जो दिमाग में आती है वो है minus 4 और minus 4 देखो add करेंगे तो minus का 8 आएगा multiply अगर हम इसे करें तो 4 4 जा 16 minus minus plus हो जाएगा बिल्कुल सही तो 16 x square minus के 4 x minus के 4 x plus 1 equals to 0 ठीक है बस इसकी जगा पे नहीं दो नमबर डालने होते हैं आपको 16 जगा पे 1 अपनी जगा पे हैं दोनों किस टेबल में आ रहे हैं और x भी दोनों में common आ रहा है तो 4 4s are 16 4 1s are 4 और इन दोनों में से कुछ common नहीं आ रहा तो जब कुछ common नहीं आ रहा के रहा आगे रेको minus है न तो minus का 1 common ले लेंगे तो अंदर के sine change हो जाएंगे 4 x minus 1 equals to 0 तो यह देखें, दोनों same आ रहे हैं तो 4x minus 1, एक यह factor common आ रहा है और यह चीज, 4x minus 1 दोनों same ही आ रहे हैं, equals to 0 एक बार इसको 0 के बराबर करेंगे एक बार इसको 0 के बराबर करेंगे और आपको पता, दोनों same ही है जब दोनों को equal to 0 के रखेंगे हम तो 1 उतर जाके हमारा हो जाएगा 1 उतर जाके हो जाएगा हमारा plus का 1 और x की value हमारी आजाएगी 1 by 4 और दोनों सेम ही है तो दोनों से हमें root सेम ही भी लेंगे 1 by 4 1 by 4 ठीक है तो चलिए एक question और लेते हैं ठीक है ध्यान से देखिए चलिए next question हम लेते हैं root 2 x square plus 7 x plus 5 root 2 level को करती है हमने बहुत जादा root 2 x square plus 7 x plus 5 root 2 equal to 0 ठीक है ध्यान से देखिए इस question को सबसे पहले हम क्या करेंगे root 2 को multiply करेंगे 5 root 2 से जब root 2 की multiply आप 5 root 2 से करेंगे तो ध्यान लखना है 5 asities हैगा और root 2 root 2 से गुना होके multiply होके क्या आजाएगा 2 आजेगा root 2 का square हो जाएगा square से root cancel हो जाता है ध्यान लखना है तो बचेगा 5 के साथ में बचेगा 2 5 2 जा हो गया 10 यानि multiply करे multiply करे तो 10 आना चाहिए कौन सा साइन आएगा और साथ में प्लस का साइन आना चाहिए ऐसे दो नंबर जिने multiply करे तो प्लस का 10 मिलना चाहिए और addition या subtraction पे addition या subtraction में हमें मिले प्लस का 7 तो बहुत ही असान नंबर है दो 5 और 2 देखो 5 2 से 10 ठीक है और अगर हम यह एड करेंगे 5 और 2 कितना होता है 7 होता है प्लस करेंगे तो 7 multiply पर 10 ठीक है तो root 2x के अर plus के 5x plus का 2x and plus 5 root 2 ठीक है नंबर तो हमें असानी से मिल गए लेकिन अब common देखे ध्यान से देखे common कैसे लेंगे ठीक है तो अब इसमें देखे common क्या रहा है दोनों में इन दोनों में common आ रहा है सिर्फ x x को अगर हम common ले लेते हैं तो अंदर हमारे पास बज़ेगा root 2x plus के 5 ठीक है और इन दोनों में देखे अगर हम common क्या रहा है तो इसमें दिख नहीं रहा कि common क्या रहा है यहाँ पे है 2x और यहाँ पे है 5 root 2 लेकिन अगर हम थोड़ा ध्यान दें जो 2 है हमारा जो 2 है हमारा अभी पीछे देखें अगर हम हमने क्या किया था root 2 को root 2 से multiply करने पर हमने 2 लिखा था इसका मतलब हम 2 को फिर से वापिस root 2 into root 2 लिख सकते हैं और साथ में x है प्योंकि root 2 को root 2 से multiply करें तो 2 आएगा और साथ में plus के 5 root 2 is equal to 0 अब देखें यहाँ तो हमने common ले लिया था root 2 x plus 5 और देखें अब वहाँ से भी common आना है root 2 और यहाँ पे भी क्या है root 2 जैसे हम इसे common लेते हैं तो अंदर हमारे पास बचेगा root 2 x plus 5 equal to 0 तो देखें यह दोनों match हो रहे हैं match हो गए तो इसका मतलब factor हमारे बिल्कुल सही है तो इन दोनों को ले लिजिए common तो यह हो जाएगा root 2 x plus 5 एक factor यह आगा दोनों में इसे common उठा लिया और एक आएगा हमारा x plus x plus root 2 is equal to 0 एक बार इसको 0 के बराबर करेंगे एक बार इसको 0 के बराबर करेंगे अगर आप इसे 0 के बराबर करते हो तो हमें x की value मिलेगी 5 उदर जाके आजाएगा minus का 5 और root 2 इसके आएगा upon में multiply वाली चीज हमेशा upon में आती है और इसको अगर root 2 को उदर लेके जाएगे तो x की value हमें मिलेगी minus के root minus के root 2 चीज़िए तो यह आगे हमारे answer वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो like कर दीजिए चैनल पर पहली बार हाए है तो subscribe करके bell icon कौन कर दीजिए मिलते हैं किसी अगली topic के साथ तब तक के लिए good bye and take care